तो मूरी के स्टार्ट होते ही हमें बताया जाता है कि आज सी तक्रीबन 5 साल पेले गोर्जिला और कॉंग की बहुत बड़ी फाइट हुई थी जहांपर गोर्जिला कॉंग को घराने की बाद समंदर की गिराइनों में चला गया था लेकिन यह बच्ची ना तो बोल सकती है और ना ही कुछ सुन सकती है और यहां पर हम कॉंग को बहुत ज़्यदा अग्रेसिफ पाते हैं वो काफी modern चीज़े बनाया करती थी लेकिन उस हैकर को अपनी कंपनी पर तोड़ा गों डाउट होता है कि कंपनी कोई ऐसी चीज़ बना रही है जो नहीं बनानी चाहिए इसलिए वो कंपनी का सारा डेटा है कर लेता है जिससे उसे पता चलता है कि ये कंपनी किसी काफी बड़े object को होंग कॉंग शिफ्ट कर रही है लेकिन तभी वहाँ पर अलाम बचने लगता है और ये गोर्जिला के आने का अलाम था देखते ही देखते गोर्जिला समंदर से बाहर निकलाता है बाहिर आते ही वो सब कुछ डिस्ट्रॉई करने लग जाता है किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर गोर्जिला सब को क्यों मारता जा रहा है क्योंकि वो तो एक ऐसा टाइटम है जो इंसानों को सेफ करता है उनकी चान बचाता है यहाँ पर हम यह जान पाते हैं कि गोर्जिला के पास एक पावर है और वो पावर न्यूकलिर पावर है और गोर्जिला अपने न्यूकलिर पावर का इस्तामाल करके पूरी कंपनी को डिस्ट्रॉई कर देता है इसके बाद ये नियूस पूरी दुनिया में वारिल हो जाते है कि गोर्जिला आ चुका है लेकिन इस बार वो चेंज हो कराया है पहले जैसे नहीं रहा यानि पहली वो इंसानों को बचाता था लेकिन अब वो अग्रेसिव है और गुस्से में सब को मारता जा रहा है कंपनी का और नियूस में सब को बता रहा होता है कि हमारी कंपनी एक प्रोजक्ट पर काम कर रही है वो बहुत जिल्द एक ऐसे डिवाइस बनाने में काम्याब हो जाएंगे कि जिससे गोर्जिला का मुकामला हो सकता है इस में उसको एक लड़के भी देख लिती है जिसका नहुता है मेडिसन लेकिन यहाँ पर मेडिसन इस बात पर एक्री नहीं करती कि गोर्जिला उससे में आया है क्योगavors्ची से जानती थी इसलिए वो इस मेडिसन को सिरफ एक बखवास समझती है कि देखो बेटा, ये सारी कर्येचर्स, ये सारे टाइटन्स इंसानों के तरह ही होते हैं, यानि इनका मोर चेंज हो सकता है, अब देखो, गोर्जिला में चेंज हो किया है, और वो इंसानों को मारता जा रहा है, इसकी बाद मेडिसन वहां से चली जाती है, और वो उस हैकर की गोर्जिला के बारे में एक ओनलाइन आडियो अपलोड करता है यहां पर मेडिसेन की साइड करती है कि वो जाकर उस हैकर से मिलेगी और जाकर उससे सारी बात पुछी की कि आखर ये चकर किया है गोर्जिला अग्रेसिव क्यों हो गया है और उसने उस कंपनी को क्यों डिस्ट्रॉई गिया इसके बाद कंपनी का ओनर एक सीनियर डॉक्टर नेथन से जाकर मिलता है डॉक्टर नेथन असल में एक साइटिस्ट भी होती है कंपनी का Honor Dr. Nathan को बताता है कि आपका जो concept था Hollow Earth वाला हो बिल्कुल सही था और यह वो जगाती जहां पर Titans पैदा होते हैं असल में Dr. Nathan ने एक book लिखी थी जिसमें उन्हें लिखा था कि जमीन के अंदर एक और जमीन भी है जिसका नाम Hollow Earth है यह चुपी हुई है और किसी को लज़र नहीं आती और असल में यह Earth Titans की एनरजी का सौर्स है वही पर कंपनी का Honor Dr. Nathan को एक और आदमी से भी मिलवाता है कंपनी का Honor Dr. Nathan को बताता है कि हमने Hollow Earth के अंदर ही एनरजी का एक सोर्स डूण गिया है Dr. Nathan हमसे पुछता है कि आकर हम उस Hollow Earth तक जाएंगे कैसे क्योंकि अपसे कुछ साल पहले मेरे भाई ने भी वहाँ पर जाने के कोशिश के थी लिकिन वो नहीं जा पाया और मर गया यहाँ पर हम यह बात पर जान पाते है कि Hollow Earth में ग्रैविटी नहीं होती इसलिए वहाँ पर हर चीज हावा में उनने लगती है जिस पर कंपनी का ओनर Dr. Nathan को कहता है कि आपको इस बार में फिकर करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारी कंपनी में एक एंटी ग्रैमिटी कार बनाई है जिसकी मदद से हम वहाँ यानी Hollow Earth पर जाएंगे पर नहीं लग सकते हैं और अगर वहाँ से बाहें निकला भी तो गुर्जिला उस पर टैकर देगा इसलिए कॉंग सिर्फ हालो एर्थ में ही सेफ रह सकता है अब तोड़ी बहस के बाद फाइनली वह फीमेल डॉक्टर बे इस बात के लिए एगरी हो जाते है क्योंकि इसके लावा उनके पास और कोई आप्शन जो नहीं था फिर ये लोग अपनी पूरे आर्मी के साथ कॉंग को होलो एर्थ की तरफ ले जाने लगते हैं कॉंग को ये लोग चेंज से बान कर ले जा रहे थे कॉंग की फ्रेंड यानि वो छोटी बच्ची कॉंग की इशारों में बाती करती है बच्ची बताती है कि कॉंग को गुस्सा आ रहा है क्योंकि उसे जंजीरों से बांदा हुआ है आर्मी का लीडर उस फीमेly डोक्टर को कहता है की हम गोर्जिला के रास्ते से नहीं बुजेंगे और हम किसी दूसरी रास्ते से जाएंगे ताकि गोर्जिला को बतना चलपाए जिसमे वो फीमेल डोक्टर कहते है की जिहां बिल्कुल हमें ऐसा ही करना जाएए क्योंकि गोर्जिला और कॉंग की काफी पुडारे बश्मनी है क्योंकि वो दोनों ही कुद को मॉंस्टर्स का किंग समझते हैं और अगर वो दोनों एक दूसरे के सामने आ जाते हैं तो तबाही मचा देंगे पिर हम दिखते है कि कॉंग वली शिप में अलाम बचने लगा है वो बच्ची फीमिल डॉक्टर को बता रही होती है कि गोर्जिला आ रहा है डॉक्टर मैथन कहता है कि अब क्यूंकि गोर्जिला बाही आ रहा है तो हमें कॉंग को भी अजाद कर दिना चाहिए जिसका गोर्जिला पर जरा भी असर नहीं होता जो उन लोगों की प्लेंज होते हैं गोर्जिला उन्हें में डिस्ट्रॉय कर देता है और अब गोर्जिला कॉंग वली शिप की तरफ बढ़ रहा था फिर वो पल्टी वे शिप को सीधा करता है ताकि सब लोगों की जान बच सके लेकिन गोर्जिला एक बार फिर से उठता है और वो उस शिप की तरफ जा रहा था जिसमें वो बच्ची थी इस पार से गोर्जिला को काफी घुसा आजाता है और यहाँ पर वो अतनी पावर यानि नुक्लिर पावर का इस्तवाल करता है यह देखकर कॉंग जिन्दे से अपनी जान बचाने के लिए पानी में गोच जाता है गोर्जिला की जो न्यूक्लिर पावर की लाइड होती है वो हर जगा पहेंच आती है सब लोग उसे देखा काफी हरान रहे जाती है और यहां पर हमें अंताजा हो जाता है कि गोर्जिला कितना ज्यारा पावरफुल है वो फीमेल डोक्टर कहती है कि हमें जल से जल कोंग के हेल्प करने चाहिए होना गोर्जिला उसे माट रलेगा फिर यह बहुत सारे मिजाइल को समंदर में ब्लास्ट कर देते हैं जिससे होता यह है कि कोंग अपनी जान बचाने के लिए बाहर आजाता है तो हम कैसे आके बड़े और हम कोंग को कैसे ले जाएंगे जिस पर डोक्टर मेतन कहते हैं कि हम कोंग को उड़ा कर लेकर जाएंगे दूसरी दरफ हम दिखते हैं कि मेडिसन अपने फ्रेंड्स के साथ उस कंपनी में गुस्ते है ये चेक करने के लिए कि आखिरी कंपनी कौन सी चीज बना रही है जिस पर गोर्जिगा को गुस्सा आया और उसने अटाइक कर दिया वहाँ पर उन लोगों को एक काफी बड़ी आनिमल के अंडे में मिलते हैं लिकिन कौन वहाँ पर जाने के लिए इंकार कर देता है पर ये लोग भी साइट करते हैं कि उस बच्ची के थ्रूप को कहेंगे कि वो वहाँ पर चला जाए क्योंकि कौन उस बच्ची की कोई बात नहीं डालता था अब क्योंकि उन लोगों के पास एंटी ग्रैविटी कार्स थी इसलिए उनकी जान बच जाती है और होलो अर्थ में अलग-अलग तरह की मॉंस्टर्स भी थी और तब एक फ्लाइंग मॉंस्टर उनकी एंटी ग्रैविटी कार पर अटेक कर देता है वो मॉंस्टर उस बच्ची पर भी टैक करने वाला होता है लेकिन कोंग उस मॉंस्टर को पकड़ देता है और उसे मार डालता है और बाद में उस मॉंस्टर का सर ही धर से अलग कर देता है इसकी बाद कोंग तेजी से आगी बढ़ने लगता है जिब की बागी सब भी कौंग की पीछे पीछे जाते हैं अब होलो अर्थ पर ग्रैविटी ना होने की वजय से वहां की सारी पत्थर हावा में उड़ रहे होते हैं मैडिसन और उसके फ्रेंड्स होंग को पहुंच जाते हैं मीगा गोर्जिला यहाँ बर अपनी पोवर्स का इस्ता्नाइब कर किसका उप़र को मार डालता है लेकिन यहाँ परी गड़ब्र हो जाती है और वो यह कि उन्हीं मीगा गोर्जिला को चलानी की और ज्यादा पावर चाहिए थी होलो अर्थ दिखने में काफे खुबसूरत थी और होलो अर्थ वी जो अनर्जी सोर्स था वो एक पहाड में था कॉंग उस पहाड की तरफ जाता है और उसके डूर को ओपन कर देता है और जो उसे धाड़ता है कॉंग को वहाँ पर एक रैपन मिल जाता है जो कि एक एकस थी और ये एकस कोई नॉर्बल एकस नहीं होती बिल्कि ये गोटजिला की बोड़ी से बनाई गई होती है जो कि बहुत बावर्फल होती है कौंग उस एक्स को लेकर एक जग़ पर बैढ़ जाता है बिल्कुल किंग की तरह गोर्जिला जो कि होंग कौंग पहुँच गया था और अब वो मेगा गोर्जिला की तरह बढ़ रहा था जिससे सब लोग अपनी जान बचाने के लिए इदर उदर बागने लगते हैं दूसरी तरह कौंग को अनर्जी सोर्स भी मेंच जाती है और यहाँ पर उसे ये भी पता चलता है कि अनर्जी सोर्स उसकी एक्स को भी चार्ज पर सकता है क्यूंकि उसकी एक्स Chaarge होने के बादे जिल सकती है और Chaarge होने की बाद वो और जियादा बवर्फ हो जाती है गोर्जिला को ये बाद भी पता चल जाती है कि होलो और्थ में कोई आया है जिससे गोर्जिला अपने न्यूकलियर पॉवर समीन पर मारता है जिससे वो न्यूक्लिर पावर जमीन को फाड़ती हुई कॉंग के पास पहुचाती है वो इस अनर्जी का थुड़ा सा सैंपल अपनी कमपनी के पास पीछ देती है तकि वो लोग मीगा गुर्जिला को एक्टिवेट करती है हनाकि फीमेल डोक्टर उससे ऐसा केंटेसी मना करती है कि वो उसकी एक ने सुनती और जिब उस लड़की को रिलाइस होता है कि यहाँ पर गुर्जिला भी आने वाला है तो वो वहाँ से भागने लगती है और मोके का फाइदा उटाकर गुर्जिला को नीचे गिरा देता है और यहाँ पर इन दोनों की बीच जबर्दस्ट फाइट होते है गुर्जिला कई बार अपने न्यूग्रे पावर का इस्तामाल करके कौंग को मारने की कोशिश करता है इन दोनों के बीच काफी दिर तक फाइट चलते रहती है अब क्योंभी गुर्जिला काफी ज़्यादा पावर फुल था इसलिए कौंग हारता हुआ नजर आ रहा था गुर्जिला कौंग को इंचेट करकी वही पर फैंक देता है उसे देखकर कौंग के जोसे धारने लगता है और तब एक गुर्जिला कौंग को छोड़ कर वहां से जाने लगता है हम देखते हैं कि कम्पनी के ऑनर को वह अनर्जी सोर्स में चुका था जिसके ज़रीए वो मीगा गुर्जिला को चगा दे गुर्जिला जब मीगा गुर्जिला को देखता है तो वो से लड़ने के लिए आगे बढ़ता है और उन दोनों के बीच काफी फाइट होती है अब क्योंकि मीगा गुर्जिला काफी पॉवर्फुल था इसलिए गुर्जिला हारता हूँ नजर आ रहा था वो बच्चे कॉंक की हार्टबिट सुलते है तो सबको बताते है कि कॉंक की हार्टबिट आइस्ता आइस्ता काउं होती जा रही है जिस पर डॉक्टर मेतन कहते है कि हमी कॉंक को बचाने के लिए उसे एक काफी बड़ा अलब्ट शोक देना होगा मिलकर लड़ना चाहिए लेकिन मीगा गोर्जिला इतना ज्यादा पावरफुल था कि वो इन दोनों पर बारी पढ़ रहा था अब क्योंकि मैडिसन और उस हैकरसिव मेशिन बन नहीं हो रही थी जिसे मीगा गोर्जिला की पावर्स को कम किया जाए इसलिए वो उसे में आकर उस मेशिन पर पांधी डाल देते हैं जिसे मीगा गोर्जिला थोड़ी देर के लिए ओफ हो जाता है और इसी बात का फाइदा उडाकर गोर्जिला अपने नियुक्रे पावर के ज़रिये कॉंग की उस एक्स को चार्ज कर देता है और अब कॉंग की पास पावर आचुके थी इसलिए वो मीगा गोर्जिला को तबाहों बरबाद करके रख देता है उसकी हाथ पैर तोड़ देता है और उसके सारे बाड़े की पास अलगलग कर देता है और लास्ट मी वो मीगा गोर्जिला का सर भी उखेड़ कर फैंग देता है अब क्योंग की मीगा गोर्जिला मढच चुका था तो सब कुछ नॉर्मल हो जाता है लेकिन तभी गोर्जिला फिर से खड़ा हो जाता है और कॉंग भी अपनी एक्स लेकर गोर्जिला से लेड़नी के लिए तयार हो जाता है अब क्योंगे उन दोनों ने एक तुस्री की हेल्प की ती इसलिए उन नहीं लड़ते और कॉंग उस चोटी बच्ची को भी अपने साथ माँ पर ले गया है और इसी के साथ ही इस मोवी का यही परेंट हो जाता है